हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट के साथ में। देखिए, Orient Green Power Share जो कंपनी है उसने अपने जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स हैं उनको पेश कर दिया है और उनके बारे में जो मैं आपको आज डिटेल बताने वाला हूं कि कैसे रिजल्ट्स रहे कंपनी के, कितना प्रॉफिट हुआ, कितना कंपनी ने रिवेन्यू जनरेट किया और क्या आगे की पॉलिसी जो हैं Orient Green Power company की रहने वाली हैं आने वाले दिनों में। तो देखिए, अगर सबसे पहले बात करूं तो कल की डेट में जो है एक बड़ी तेज़ी जो है हमें स्टॉक के अंदर देखने को मिली थी। स्टॉक जो है गिर के लगभग साढ़े दस रुपये तक गया, दस रुपये के आसपास तक गया और उसके बाद से जो है लगातार तेज़ी जो हम Orient Green Power Share के अंदर देखने को मिल रही है। तो कल भी जो है क्लोजिंग अपनी अपर सर्किट में ही दी है। कल मार्केट जो है अच्छा खासा तीन परसेंट की तेज़ी जो है आज कल हमें बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और निफ्टी फिफ्टी में भी देखने को मिली थी। लेकिन थर्सडे वाले दिन क्या हुआ था कि मार्केट जो है तीन परसेंट तक गिरी भी थी और कल की डेट में जो है मार्केट गिर के फिर से वहीं पे उतनी ही तेज़ी के साथ कल अपनी क्लोजिंग दी। और Orient Green Power Share ने भी कल जो है एक बड़ी तेज़ी के साथ ही अपनी क्लोजिंग दी, यानी कि पाँच परसेंट के अपर सर्किट के साथ में। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स जो हैं Orient Green Power कंपनी के कैसे रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब जो है मुझे और मोटिवेट करता है ताकि सही स्टॉक के बारे में सही टाइम पे सही जानकारी मैं आप लोगों तक पहुंचा पाऊँ। तो चलिए सबसे पहले बात करें तो क्वार्टर फोर के रिजल्ट जो है कंपनी पेश कर चुकी है। तो देखिए, सबसे पहले है कंटिन्यूइंग ऑपरेशन से अगर इनकम की बात करें टोटल, यानी कि तो रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस जो है अब की बार वो है सात सौ इकतीस करोड़ का, यानी कि नहीं सॉरी, देखिए all amounts are in Indian rupees in lakhs unless otherwise stated, यानी कि सारी की सारी जो वैल्यूज हैं वो सारी की सारी लाख्स में हैं, यानी कि लैख में हैं। तो सात सौ इकतीस लाख तो नहीं होगा, वो करोड़ में आ जाएगा ऑटोमेटिक अगर आप काउंट करेंगे तो सात सौ इकतीस लाख का। तो बात करूँ तो देखिए रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस जो हुआ पिछले क्वार्टर में वो सेवन जीरो फाइव करोड़ का था और अब की बार जो है वो अब की बार जो रिवेन्यू हुआ है फ्रॉम ऑपरेशंस वो अब की बार हुआ है सेवन थर्टी वन का, यानी कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले जो है अब की बार जो रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस हुआ वो अच्छा खासा हुआ है, यानी कि उसमें ज़्यादा तेज़ी तो नहीं है लेकिन फिर भी छब्बीस करोड़ के आसपास की तेज़ी जो है हमें देखने को मिली है। अगर इनकम की बात करूं तो देखिए पिछले क्वार्टर में जो इनकम हुई थी वो तैंतालीस करोड़ की थी और अब की बार जो है बयासी करोड़ की है। तो टोटल इनकम जो अगर बात करूं तो मैं आठ सौ तेरह करोड़ का जो है रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस यानी कि अब की बार कंपनी को हुआ है और पिछले क्वार्टर का अगर बात करूं तो सात सौ अड़तालीस करोड़ का था। बात अगर मैं ईयर टू ईयर की करूं तो देखिए ईयर टू ईयर में जो है आपको भले ही क्वार्टर टू क्वार्टर में तेज़ी देखने को मिली है, लेकिन ईयर की बात करूं तो ईयर में जो है अब की बार कंपनी को पिछले साल के मुकाबले जो है कंपनी को अब की बार कम हुआ है, यानी कि इकतीस मार्च इक्कीस को, यानी कि अगर वो ईयर के हिसाब से देखो यानी कि दो हज़ार बीस का जो डाटा है उसमें पैंतीस सौ निन्यानवे करोड़ यानी कि लगभग लगभग छत्तीस सौ करोड़ का था और अब की बार जो है वो इकतीस सौ पैंसठ करोड़ का, यानी कि लगभग लगभग चार सौ करोड़ के आसपास का नुकसान जो है कंपनी को इस बार ईयर टू ईयर क्वार्टर के रिजल्ट्स में देखने को मिला रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस के अंदर।
बात अगर कंपनी के एक्सपेंसेस की करूँ तो पिछले सालों के मुकाबले कंपनी का खर्चा भी बढ़ा है। पिछले क्वार्टर में 980 था और अब की बार जो है एक्सपेंसेस वो 2078 तक पहुँच गया है, यानी कि 2078 तक पहुँच गया है। तो यानी कि एक्सपेंसेस तो कंपनी के बढ़े ही हैं और बट लेकिन ईयर टू ईयर भी अगर बात करें तो 4343 यानी कि 2020 में जो टोटल एक्सपेंसेस कंपनी के वो लगभग लगभग साढ़े तैंतालीस सौ करोड़ के आसपास थे और अब की बार जो कंपनी का हुआ है वो पाँच हज़ार एक सौ तैंतालीस करोड़ यानी कि लगभग लगभग इक्यावन सौ पचास के आसपास जो आपको आपकी बार टोटल एक्सपेंसेस कंपनी के देखने को मिल रहे हैं। और प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करूँ तो देखिए बारह सौ पैंसठ करोड़ है और अगर टोटल वहीं अदर एक्सपेंस जो टोटल एक्सपेंसेस है कंपनी के उनके हिसाब से मैं आपको बताऊँ तो टोटल इनकम जो बहुत कम हुई आपको बताई, तो एक्सपेंसेस जो हैं वो भी बढ़े, तो कोई खास तेज़ी आपको आपकी बार नहीं देखने को मिली, यानी कि क्वार्टर फोर के रिजल्ट जो हैं अच्छे नहीं आए हैं एक नज़रिए से अगर मैं बात करूं तो। टैक्स एक्सपेंसेस देखें तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखें तो आप बारह सौ पैंसठ करोड़ है, पिछले क्वार्टर में दो सौ बत्तीस करोड़ था और उससे पिछले में था जो है वो चार सौ पैंसठ करोड़ था, यानी कि अगर ईयर टू ईयर बात करूं तो सात सौ चौवालीस था और अब की बार जो है उन्नीस सौ अठहत्तर करोड़ है। तो यानी कि कोई ज़्यादा तेज़ी आपको अब की बार क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स में Orient Green Power Share के अंदर नहीं देखने को मिली, यानी कि क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स हैं वो ज़्यादा अच्छे नहीं आए हैं अब की बार Orient Green Power Share के। तो Orient Green Power Share ने देखिए कल की न्यूज़ है कि क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स जो हैं वो पेश कर चुकी है कंपनी अपने, और उसमें देखिए क्या क्या पेश किया कंपनी ने, मैं डिटेल में बता दूं आपको। स्टैंड अलोन यानी कि audited financial results of the company for the quarter and year ending thirty first March twenty twenty two and financial results of for the quarter and year ended, यानी कि बी के अंदर भी वही है, सी और डी आप ये खुद चेक कर सकते हैं जाके साइट के ऊपर। Further to our letters date is May six to twenty twenty two and in accordance with the regulation thirty and thirty three of the SEBI listing regulations read the schedule three, we hereby inform you that the board of directors of the company and its meeting held today, यानी कि कंपनी की मीटिंग जो है हो चुकी है और क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स भी कंपनी पेश कर देती है। पहला ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है कंपनी की तरफ से ये आया था और उसके बाद जो कंपनी ने अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स पेश कर दिए हैं। बात अगर पॉलिसीज़ की करूँ तो कंपनी की देखिए डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसी और रिवाइज्ड रिस्क मैनेजमेंट पॉलिसी, यानी कि ये दो पॉलिसीज है जो मीटिंग के अंदर दौरान जो रखी गई हैं और एक यहाँ पे जो है आने वाले टाइम में इन पे भी जो है ध्यान दे सकती है Orient Green Power कंपनी। बात अगर देखिए कंटिन्यूटी जो कंटिन्यूटिंग ऑपरेशन है उनकी बात करूं तो मैं उनके हिसाब से अगर ईयर क्वार्टर टू क्वार्टर बात करूं तो बयासी सौ तिरपन जो है लास्ट क्वार्टर में थे और अब की बार जो है थ्री सेवन सेवन एट है, यानी कि उनमें भी जो है बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली, लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट तक की गिरावट है। अगर टोटल इनकम की बात करूँ तो मैं देखिए इस क्वार्टर में जो है चार हज़ार बीस है और पिछले क्वार्टर में जो था वो eight thousand two hundred fifty four था, यानी कि लगभग लगभग आधा फ़र्क जो है हमें देखने को मिल रहा है, यानी कि फिफ्टी परसेंट तक की गिरावट जो है अब की बार देखने को मिल रही है। बात अगर टोटल एक्सपेंसेस की करूं तो देखिए एक्सपेंसेस जो हैं उनके बाद कॉस्ट ऑफ मेंटेनेंस है, एम्प्लॉय बेनिफिट्स एक्सपेंसेस, यानी कि एक टोटल जो एक्सपेंसेस हैं खर्चे मिला के तो टोटल एक्सपेंसेस जो हैं खर्ची कंपनी के वो पिछले क्वार्टर सेवन फोर नाइन टू थे और अब की बार जो है सेवन जीरो एट एट हैं। तो यानी कि कंपनी का जो खर्चा है वो इस क्वार्टर में थोड़ा सा यहाँ पे घटते हुए हमें देखने को मिला है, बट लेकिन ईयर टू ईयर की भी बात करें तो उसमें भी थोड़ी सी गिरावट जो है हमें देखने को मिली है अब की बार। तो प्रॉफिट तो आपको पता ही कि प्रॉफिट जो है कंपनी अच्छा खासा नहीं कर पाई है अब की बार, तो उसमें थोड़ी सी गिरावट जो हमें देखने को मिली प्रॉफिट के अंदर। बट लेकिन अगर बात करूँ तो मैं देखिए प्रॉफिट और loss for the period with brutal to जो उसमें अगर बात करूँ तो मैं उसमें भी कोई अच्छी खासी तेज़ी आपको नहीं देखने को मिली है। थ्री टू थ्री फाइव है आपकी बार का, पिछली बार का सिक्स टू एट था, बट ईयर टू ईयर बात करें तो थ्री फाइव सेवन एट आया आपकी बार और पिछले साल का जो है वो फाइव सेवन जीरो वन था। यानी कि एक बड़ी गिरावट जो है आपको ओरिएंट ग्रीन पावर शेयर के अंदर देखने को मिली है इस टाइम उसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स में। तो कोई खास तेज़ी जो है आपकी बार हमें जो इसके रिजल्ट्स आए हैं उनमें नहीं देखने को मिली है। टोटल एक्सपेंसेस भी जो हैं वो भी बढ़े हैं, रिवेन्यू कम हुआ है, प्रॉफिट जो है वो भी कम हुआ है ईयर टू ईयर अगर बात करूँ। क्वार्टर टू क्वार्टर तो घटा ही है, बट लेकिन ईयर टू ईयर भी बात करें तो उसमें भी जो है बड़ी गिरावट आपकी बार हमें ओरिएंट ग्रीन पावर के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स में देखने को मिली है। तो बात अगर टोटल इसके cash flow from operating activities की करूं तो मैं देखिए ध्यान आपका लेके जाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे एक बड़ी वो है, बड़ी खबर जो है मैं बताता हूँ। देखो for the year ended thirty first March twenty twenty one और for the year ended thirty first March twenty twenty two, तो इसमें तो जो है बड़ी तेज़ी देखने को मिली, यानी कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है, यानी कि before working capital other changes, ये लिखा हुआ है कि जितने सारे देखिए लिखे हुए हैं डिफरेंस टैरिफ क्लेम है, गेन और मॉडिफिकेशन ऑफ लीज है, gain on decognization of the subsidiary, यानी कि जो एक पैरामीटर्स जो कंपनी ने बना रखे हैं तो उसमें जो है हमें एक बड़ी तेज़ी देख, देखने को मिली है अब की बार। लेकिन ओवरऑल अगर मैं कंपनी के रिजल्ट्स के बारे में बात करूँ तो कंपनी कोई अच्छे खासे रिजल्ट्स जो है अब की बार पेश नहीं कर पाई है, तो जिसकी वजह से आपको भले ही तेज़ी ना देखने को मिले स्टॉक में, लेकिन अभी रिवर्सल जो है प्रॉफिट बुकिंग जो स्टॉक में लगातार होती रहेगी, क्योंकि ये स्टॉक देखिए किसी भी स्टॉक में अगर profit booking time to time होती रहेगी तो स्टॉक जो है बहुत ही वॉलेटाइल रहेगा और वॉलेटाइलिटी की वजह से जो है स्टॉक में आपको तेज़ी तब तक नहीं देखने को मिलेगी जब तक कोई बड़ी न्यूज़ जो है कंपनी की तरफ से नहीं आती है। बात अगर मैं देखिए प्रॉफिट लॉस के बिफोर टैक्स करूँ और आफ्टर टैक्स करूँ तो आपको साफ साफ दिख रहा होगा कि पिछले साल का जो है क्वार्टर मतलब ईयर का बात करूँ तो सेवन नाइन सेवन का था, मतलब 2020 का जो आया था, और 2021 का अब की बार है, यानी कि 22 के अंदर इकतीस मार्च को तो two one seven three है प्रॉफिट। बट प्रॉफिट भी आफ्टर टैक्स जो है वो और भी कम, मतलब सेम सेम ही है दोनों, प्रॉफिट बिफोर टैक्स और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दोनों में सेम सेम, कोई दिक्कत नहीं, सेम नंबर्स हैं। बट लेकिन कोई तेज़ी जो है बड़ी खास तेज़ी जो है हमें अब की बार नहीं देखने को मिली है क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स में ओरिएंट ग्रीन पावर शेयर के। तो इसकी डिपेंडेंसी जो आपको आने वाले दिनों में भी स्टॉक के ऊपर देखने को मिलेगी, कैसा जो परफॉर्म करता है स्टॉक। लेकिन क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स जो है वो कंपनी अब की बार अच्छे पेश नहीं कर पाई। एक तो मार्केट में इतनी वॉलेटिलिटी थी कि भी मार्केट जो है लगभग जब तक क्वार्टर थ्री एंड हुआ था और क्वार्टर थ्री और फोर के बीच में ही जो तीन चार महीने बीते हैं इनमें जो है मार्केट बुरी तरीके से डाउन रहा है, तो कंपनी का काम भी जो है अब की बार डाउन रहा और उसकी वजह से जो है अपने नंबर्स भी जो है कंपनी अच्छे खासे नहीं पेश कर पाई है।